Hello students, I am Aarti and I welcome you all to my channel Arti Education World. Dear students, इस वीडियो में हम आपकी 7th क्लास की इंग्लिश की worksheet नंबर 16 पढ़ेंगे, समझेंगे और जो भी उसमें करने को दिया है वो करेंगे, ठीक है। जिसकी डेट है 18 November 2020। यस स्टूडेंट्स, पहले तो आपको ये बात पता ही है, नेम ऑफ द स्टूडेंट में क्या लिखते हैं, आपका नाम लिखेंगे, राइट। और name of the class teacher में आप क्या लिखेंगे, अपने क्लास टीचर का नाम। और अगर आपको बोल दिया है अपने सब्जेक्ट टीचर का नाम लिखो तो आपको लिखना है अपने इंग्लिश टीचर का नाम, राइट। चलिए अब पढ़ लेते हैं और देख लेते हैं क्या आया है आज की worksheet में। Think of a person who always disagree with you और your friend. एक ऐसे इंसान के बारे में सोचो जो हमेशा डिसएग्री, एग्री होता है सहमत होना, मान लेना किसी बात को, और डिसएग्री होता है असहमत होना, जो किसी बात को नहीं मानता। तो आपको एक ऐसे इंसान के, एक ऐसे पर्सन के बारे में सोचना है जो हमेशा असहमत रहता है, बात को नहीं मानता, आपकी या अपने दोस्तों की बात नहीं मानता। और likes to do the opposite of what everyone thinks, और वो वो करना चाहता है, वो उसको पसंद होता है, अपोजिट यानी कि उल्टा, जो हर एक सोचता है ना उसका वो क्या करता है, they should do, जो सोचते हैं सब कि उसे करना चाहिए वो उसका उल्टा करता है। ऐसे इंसान को सोचो। Think of a word to describe such a person, और एक शब्द सोचिए ऐसे पर्सन को आप क्या बोलेंगे। ऐसा इंसान जो वो करे जो सब ना करें, मतलब उल्टा, जो उसको बोला जाए वो ना करे। तो think of some of the things such a person generally does, और ऐसी कुछ चीज़ों को भी सोचिए जो एक ऐसा इंसान करता है जनरली, ठीक है। Now read the poem given below compose by DJ Enright. अब आप क्या करिए, पोम को पढ़िए। पोएम नहीं बोलना बच्चों, अब आपको पोम बोलना है, ठीक है। पी ओ ई एम जो ये वर्ड है ना, इसको अब हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम पोम, ठीक है। तो वो आपको ये बोला गया है कि जो आपके सिलेबस में है बच्चों ये पोएम, ठीक है। कौन सी पोम है, डीजे एनराइट ने लिखी है और इस पोम का नाम है रिबल। क्योंकि बच्चों जो बच्चा बात नहीं मानता, हर बात के अपोजिट करता है, किसी की जो टीचर बोलते हैं उसका उल्टा करता है, जो फ्रेंड्स बोलते हैं उसका उल्टा करता है, उसको बोलते हैं रिबल। तो रिबल कौन होता है, जो हम कहते हैं ऐसा ना करे, बातों में सहमत ना हो, अपनी मर्जी चलाए। देखो जैसे आप सोचते हो कि डेस्क पे बैठ के ऐसे करेगा, डेस्क पे शांति से बैठा जाता है चेयर पे, है ना, सॉरी ये चेयर है, डेस्क नहीं है। तो जो बच्चा अब इतनी शैतानी करता है, जो बात नहीं मानता, उसको बोलते हैं रिबेल। आप भी जानते होंगे ऐसे बच्चे को जो रेबल है, जो अब बात नहीं मानता। देखो अब ये रेबल लोग क्या करते हैं, इस पोम में आपको ये बताया गया है। When everybody has short hair the rebel lets his hair grow long. जब हर एक इंसान अपने छोटे बाल रखता है तो जो रेबल होते हैं वो क्या करते हैं, वो अपने बड़े बाल लम, अपने जो बालों को लंबा कर लेते हैं, है ना। When everybody has long hair, और अगर सब लोग क्या करें, लॉन्ग हेयर रखें यानी कि बड़े बाल रखें, the rebel cuts his hair short. जो रेबल होते हैं वो क्या करते हैं, वो अपने बालों को छोटा काट लेते हैं। When everybody talks during the lesson, अगर हर एक क्या करे लेसन के जब पाठ पढ़ाया जा रहा हो उसके बीच में बातें कर रहे हैं, the rebel does not say a word. जो रेबल होते हैं जो बात नहीं मानते वो क्या करते हैं, एक भी शब्द नहीं बोलते। लोग बात कर रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं, वो कुछ नहीं बोलते। When nobody talks during the lesson, अगर ऐसा हो कि किसी को बात नहीं करनी, लेसन में टीचर समझाते जा रही है, तो रेबल क्रिएट्स अ डिस्टर्बेंस। तो रेबल क्या करते हैं, फिर रेबल उसमें डिस्टर्बेंस करते हैं, उसमें दखल अंदाजी करते हैं, परेशान करते हैं। When everybody wears a uniform, जब हर एक कोई क्या करता है, यूनिफॉर्म पहनता है, तो रेबल क्या करते हैं, फंटास्टिक क्लॉथ पहनते हैं। यूनिफॉर्म बच्चों पता क्या होता है, जब सब एक जैसे कपड़े पहनते हैं उसको बोलते हैं यूनिफॉर्म। और रेबल क्या पहनेंगे, रेबल पहनेंगे फंटास्टिक, मतलब बढ़िया से बढ़िया कलर दलर के जो आपके पार्टी वेयर कपड़े इस तरीके के पहनेंगे, नए डिज़ाइन के, है ना, एडवांस मॉडर्न कपड़े। और when everybody wears fantastic cloth, और, और अगर ऐसी जगह हो जहाँ पे हर एक लोग फंटास्टिक क्लोथ पहनते हो, मतलब फैशन के, मॉडर्न या कलरफुल इस तरीके के, तो रेबल ड्रेसेस सोबरली। फिर क्या करेंगे ये रेबल, ये रेबल क्या करेंगे, फिर ये सोबर ड्रेस पहनते हैं, मतलब जो बिल्कुल सोबर होगी, साधारण सी ड्रेस हो, इस तरीके की ड्रेस पहनते हैं। तो रेबल क्या करते हैं, एकदम उल्टा करते हैं, हमने ये देखा। चलिए बच्चों अब हम कर लेते हैं इसके आसान आसान से क्वेश्चन हैं जो आप फटाफट कर लोगे अगर आपने सुना है ध्यान से। अब आप बताते जाना, मैं पूछती जाऊंगी। What does the rebel do when everybody has long hair? जब रेबल क्या करते हैं जब सब लोग अपने लंबे बाल रखते हैं, बताओ जल्दी। बालों को काट लेते हैं, फंटास्टिक क्लोथ पहनते हैं, टॉक्स करते हैं ड्यूरिंग द लेसन. जल्दी बताओ इसका आंसर क्या होने वाला है। यस, इसका आंसर क्या है, जब सब लोग बड़े बाल कर लेते हैं तो ये अपने बालों को काट लेते हैं। When does the rebel create disturbance? और जो रेबल होते हैं वो कब डिस्टर्बेंस करते हैं, कब मतलब क्या करते हैं, कब परेशान करते हैं। When does rebel create disturbance? कब करते हैं ये रेबल लोग डिस्टर्बेंस? व्हेन एवरीबॉडी टॉक, जब करते हैं जब सब लोग बातें कर रहे होते हैं, या तब करते हैं जब सब अच्छे कपड़े पहनते हैं, फंटास्टिक कपड़े पहनते हैं, या तब करते हैं जब कोई भी बात नहीं करता। तो ये डिस्टर्बेंस तभी करते हैं जब कोई भी बात नहीं करता। तो इसमें कौन सा हो जाएगा आपका सी ऑप्शन ठीक हो जाएगा। फर्स्ट वाले में हमारा ए था और सेकेंड वाले में क्या हो जाएगा सी, ठीक है। तीसरा है the rebel does not say a word when talks during the lesson. जो रेबल होते हैं एक भी शब्द नहीं बोलते। कब नहीं बोलते? जब सब लोग बात कर रहे होते हैं या कोई भी बात नहीं कर रहा होता तब नहीं बोलते, जब सब लोग बात कर रहे होते हैं। तो इसमें कौन सा ऑप्शन आएगा?
एवरीबडी, ठीक है, इसमें क्या आ जाएगा आपका एवरीबडी, राइट स्टूडेंट्स। चलिए अब आ गया मैच, है ना, कितने इजी थे सारे। Match the opposite of the following words. अब हमें अपोजिट वर्ड करने हैं, यानी कि उल्टे शब्द। अब ये कॉलम ए है और ये कॉलम बी है, इनको मैच करना है। तो देखो शॉर्ट, शॉर्ट का मतलब होता है छोटा। आप ढूंढो लंबा कहाँ है, तो लॉन्ग होता है लंबा, तो हम इसको इससे मैच कर देंगे, राइट स्टूडेंट्स। आप देखते हैं अगला वर्ड है हमारा एवरीबडी, हर एक। तो हर एक का उल्टा होता है कोई भी नहीं, है ना, हर एक, सभी, ये नोबडी, कोई भी नहीं। तो ये हो गया इसका अपोजिट वर्ड, राइट स्टूडेंट्स। चलिए अब चलते हैं अगले शब्द पे। अगला है ग्रो। ग्रो होता है बढ़ना, तो बढ़ना और तो जब किसी चीज़ को कम कर देते हैं, कट कर देते हैं, तो उसको बोलते हैं कट करना, कम कर देना, है ना। तो इसका हो गया आपका ग्रो का कट, ठीक है। अब देखो रिबल, रिबल होता है जो सब कुछ उल्टा करता है, कोई बात नहीं मानता, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं हम रिबल। और जो बच्चा हर एक बात को माने उसको क्या बोलेंगे, उसको बोलेंगे ओबीडियंट। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, इसका हो जाएगा ओबीडियंट। अब देखो एक शब्द है डिस्टर्बेंस। डिस्टर्बेंस जो परेशान करता है, जो बीच में बाधा उत्पन्न करता है, तो उसको क्या बोलते हैं हम, डिस्टर्बेंस बोलते हैं। और जहाँ पे शांति होती है, अब उसे ढूंढो शांति कहाँ है, तो शांति को ढूंढ लो जल्दी से। तो सा एक ही तो बची है, वो शांति जी हैं, यानी कि पीस। तो जहाँ पे शांति होती है तो डिस्टर्बेंस का उल्टा हो गया पीस। बच्चों ये आपको लर्न भी करने हैं, ठीक है। तो ये आप इस तरीके से कॉलम ए को कॉलम बी से मैच कर लेंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन हो गया आपका। You must have been, अब ये बी वाला पार्ट देखते हैं। You must have done something like the rebel, तुमने भी कुछ ऐसा करा होगा जो रेबल होगा, रेबल मतलब उल्टा होगा। Write any two such things, अब ऐसी दो चीज़ों को लिखना है जो आपने ऐसी करी हैं। तो बच्चों क्या करी हैं आपने, तो जो भी आपने करी है वो आप लिख सकते हैं। देखो जैसे हमने ये आंसर लिखा है इसका, ऑन माय फर्स्ट डे, ये नहीं करना बच्चों आपको, ये दूसरे वाले का दे रखा है, एक मिनट, हाँ हाँ ये दोनों ही चीज़ें हैं, दोनों ही आपके जो क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर फाइव उसके आंसर हैं। तो आपको ये उत्तर लिखना है, when I was in my abacus room, जब मैं अपने अबेकस वाले रूम में था जहाँ पे कंप्यूटर वगैरह सिखाया जाता है। एवरीबडी, यहाँ पे फुल स्टॉप लगाना रूम के बाद, everybody was talking when teacher was gone, जब टीचर चला गया था हर एक कोई बात कर रहा था। And when the teacher came, और जब टीचर वापस आए, I was busy in talking with my friend, और मैं क्या करा, मैं अपने दोस्त के साथ बात करने लग गया, जबकि सब चुप हो गए थे क्योंकि टीचर आ गया, लेकिन मैं बातें कर रहा था। तो ये क्या हो गया, रेबल हो गया, ठीक है, क्योंकि जानबूझ के नहीं करा लेकिन फिर भी हो गया।
On my first day of school, और जब मैं स्कूल में पहला दिन था, in the lunch period everybody was enjoying, हर एक क्या कर रहा था, एंजॉय कर रहा था। And I was sitting alone in the last bench, और मैं अकेला बैठा था लंच क्या पे, लास्ट बेंच पे। And when all were studying I was enjoying, और जब सारे के सारे पढ़ाई कर रहे थे मैं क्या कर रहा था, मैं मस्ती मार रहा था। तो ये क्या हो गए हमारे रिबल वाले काम। तो आप पांचवें क्वेश्चन के आंसर में बच्चे ये लिख लोगे, ठीक है। तो ये हो गई आपकी बढ़िया सी वर्कशीट। होपफुली वीडियो से आपको हेल्प मिली होगी। तो बच्चों आपको बताओ क्या करना है, आप तो सारे इंटेलिजेंट हो, सबको पता चल गया है क्या करना है। अगर अभी तक किसी ने लाइक नहीं करी है, लाइक कर दीजिए, और बच्चों अपना एक प्यारा सा कमेंट भी लिखा करिए, क्योंकि I like to read your comment, मुझे बहुत पसंद है आपके कमेंट्स को पढ़ना। और जो भी बच्चे चैनल पर नए हैं, नए आए हैं, सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और डियर स्टूडेंट्स, आपको नोटिफिकेशन बेल भी दबानी होती है, जिससे आपको वीडियो के नोटिफिकेशन भी सबसे पहले मिले। और प्यारे बच्चों, जो भी बच्चे हैं जो वीडियो देख रहे हैं, उन सब की जिम्मेदारी है आज अपने सभी दोस्तों को, कम से कम 20 दोस्तों को अपनी ईमानदारी से आपको शेयर करना है। Thank you.